नवस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है स्टडी वी नीरसर चैनल पर दोस्तों जैसा कि आपको पता है बहुत से लोग जो है एजी टी विकेंसी का वेट कर रहे हैं और एक विकेंसी और है जिसका रिजल्ट आना है लेखपाल सबसे पहले मैं आपको बता दूँ लेखपाल के विशे में क्या निकल के सामने आ रही है लेखपाल इसके रिजल्ट इसका जो है मेरे बच्चो 28-29 जो है डेट में 28-29 तारीक में इसका रिजल्ट जो है जारी हो जायेगा 28-29 में या फिर एक दो जन्वरी को इससे ज्यादा जो है समय नहीं लगेगा लेखपाल का रिजल्ट आ जायेगा ठीक इसके बाद अगर हम बात करें तो AGTA की बात करेंगे ठीक है AGTA 52-29 पद आपको पता है बहुत बड़ी भरती है AGTA 52-29 पद जो की बहुत जल्ट ये भी रिलीज होने वाले हैं और जो लोग कह रहे हैं कि ये 2022 पट से नहीं आएंगे तो मैं आपको बता दूँ ये जो पद हैं वो 2022 पट से ही आएंगे और दूसरी बात मैं आपको बता दूँ कि जो कर्शिन निदेशाले से 906 विद्यार्थियों वाला मामला फसा था कल नहीं भेजा गया है आयोग और उस पे कार बहुत तेजी से हो रहा है जैसा कि आपको पता है आज वहाँ से सब कुछ काम खतम होके जो है आज ही साम तक सारा काम सारा डाटा जो है वो आयोग तक भेज दिया जाएगा और देख लेना बहुत जल्द आपकी AGTA की भरती भी 2022 पेट से निकलेगी लोग देखो बहुत लोग कह रहे हैं कि नहीं सर अब 2022 पेट से नहीं आएगी बहुत से चैनल वाले कह रहे हैं मैं आपको सीधी सी बात बता रहा हूँ सीधी सी बात आप अपने भेजे में डाल लो भाई देखिए अभी UPP की वंची आई है 60244 सरकार इसमें एज का भी छूट देगी क्यों छूट देगी क्योंकि उनको ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस भरती में सामिल करना है जिससे फैदा हो उनका भाई फैदा होगा तभी तो सामिल उनका ज्यादा फैदा होगा तो उनका भी फैदा होगा तो आप परिशान ना हो AGTA भरती में ज्यादा से ज्यादा लोगों को सामिल किया जाएगा ज्यादा से ज्यादा लोगों को मौका मिलेगा 2022 वाले लोगों का मौका पक्का मिलना है 100% मिलना है और ये भरती 2022 से ही आएगी इसमें आपका भी फैदा है और सरकार का भी फैदा है क्योंकि चुनावी वर्षाने वाला है, तो परेशान बिल्कुल ना हो, तैयरी करतो रहो, 2022 प्रेट से आपको बहुत जल एजी टीए का विध्यापत देखने को मिलेगा, ठीक है, परेशान होनकी कोई बात नहीं है, सारे वीडियो जो है आपको, जो है HDV नीरसर चैनल पर सार याट के लिए नमस्क्राद, धन्युआद, भाइबाए.